Hello guys, welcome to our new video. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी को मेरे YouTube चैनल पे। गाइस आज की वीडियो में बात करूंगा क्या होता है copyright strike और क्या होता है copyright claim. ये सारे इश्यूज पे चीज़ें क्लियर करूंगा और साथ में आपके डाउट्स भी क्लियर करूंगा। यदि आपके चैनल पे कोई copyright claim या फिर कोई copyright strike आ जाती है तो आपका चैनल मोनेटाइज होगा या फिर नहीं होगा, और इस वक्त आपको क्या करना चाहिए, तो ये सारी चीज़ें क्लियर करूंगा। तो इसलिए गाइस वीडियो को एंड तक देखते रहिए क्योंकि आज का वीडियो बड़ा इंटरेस्टिंग वाला होने वाला है। अगर आप इस चीज़ को थोड़ा सा भी वायलेट करोगे तो आपका चैनल एक झटके में खत्म हो सकता है, तो इसलिए वीडियो को ध्यान से समझ लीजिए। तो गाइस चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको copyright strike के बारे में बताऊंगा। गाइस अगर आप किसी का भी कंटेंट 20 सेकंड या फिर 30 सेकंड से ज़्यादा डाउनलोड करके अपनी वीडियो में यूज करते हो तब वहाँ पे copyright strike आने के चांसेस बढ़ जाते हैं और वहाँ पे copyright strike आ जाता है। तो guys YouTube automatically copyright strike भेज देता है अगर आप किसी का भी कंटेंट यूज करते हैं। तो यहाँ पे गाइज क्या होता है कि यदि आपके चैनल पर नब्बे दिन यानी कि तीन महीने के अंदर तीन copyright strike आ जाती है तो आपका चैनल परमानेंटली सस्पेंड हो जाता है। और गाइज अगर आपके चैनल पे या फिर एक या फिर दो स्ट्राइक रहती है नब्बे दिन के अंदर तो आपके चैनल पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। नब्बे दिन के अंदर वह copyright strike ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाती है, तो ये इससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। यदि आपके चैनल पे तीन copyright strike आती है तभी आपका चैनल परमानेंटली सस्पेंड हो जाता है। और गाइज वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा, इस इस चीज़ को अगर आप अपने चैनल पे अप्लाई करेंगे तो आपके चैनल में कभी copyright strike कोई या कोई copyright claim आएगा ही नहीं। तो इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। अब बात करते हैं गाइस copyright claim की। क्या होता है copyright claim? गाइस अगर आप किसी का भी content like background music, copyright background music या फिर किसी का वीडियो डाउनलोड करके अपनी वीडियो में यूज़ करते हो तो, तो यहाँ पे क्या होता है कि वह बंदा copyright claim भेजता है। इस पे क्या होता है कि आ, उस वीडियो में आप जितना अर्न करते हो, मनी अर्न करते हो डॉलर के रूप में, वह उस ऑनर के पास चली जाती है जिसका आप वीडियो या फिर कोई बैकग्राउंड म्यूजिक उठाते हो। तो यहाँ से क्या होता है कि आ, इससे चैनल पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, उसके जो अर्निंग होती है वह सिर्फ उस ऑनर के पास चली जाती है जिस ऑनर की आप ये कंटेंट उठाते हो, तो इससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। तो यहाँ पे मैं बता दूंगा इसकी आपको क्या करना चाहिए। अगर आपके कोई चैनल पे copyright claim आ जाता है तो आप सिंपल से वीडियो को डिलीट कर दीजिए, इससे आपके चैनल पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। यदि आप डिलीट नहीं करेंगे तो कोई ऐसा इफेक्ट नहीं पड़ेगा। अब बात करते हैं गाइज अगर आपके चैनल पे copyright strike आती है तब आपको क्या करना चाहिए। तो गाइज मैं आपको बता दूंगा अगर आपके चैनल पे copyright strike आती है तो आपको आ, अपनी वीडियो डिलीट नहीं करना है जिस वीडियो में copyright strike आती है, क्योंकि अगर आप वीडियो डिलीट करेंगे कर देंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा किसने आपके चैनल पे copyright strike भेजी है। गाइज आपको बता दूंगा अगर आपके चैनल पे copyright strike आती है तो यहाँ पे जिसने भेजी रहती है या फिर जिसकी तरफ से copyright strike आती है तो उससे आप सिंपल सा मेल करिए, उस, उसकी इन्फॉर्मेशन भी आती है किसने copyright strike भेजी, तो आप उस सिंपल से उसे मेल करिए या फिर उसे आप मेल करके सॉरी बोल सकते हैं, जिससे वह कॉपीराइट अपनी स्ट्राइक वापस ले सकता है। तो ये होता है copyright strike. और, और गाइज मैं आपको बता दूं अगर आप एक YouTube क्रिएटर हैं तो आप बैकग्राउंड म्यूजिक यूज़ करते हैं तो कम से कम ही बैकग्राउंड म्यूजिक यूज़ करें और नॉन कॉपीराइट बैकग्राउंड म्यूजिक का यूज़ करें। और जो फोटोज़ वगैरह डाउनलोड करते हैं, हालांकि हमने वीडियो बनाया हुआ है कि कैसे नॉन कॉपीराइट म्यूजिक, कैसे नॉन कॉपीराइट फोटोज़ कैसे डाउनलोड करें, तो आप हमारे चैनल पर जाके देख सकते हैं। तो आपको सब कुछ नॉन कॉपीराइट ही कंटेंट यूज़ करना है, तो आपको कोई सा भी copyright claim या फिर कोई copyright strike आएगा ही नहीं। अब चलिए बात करते हैं गाइज आपके चैनल पर वैसी ट्रिक बताऊँगा कि अगर आप इस ट्रिक को अप्लाई करते हैं अपने चैनल पर तो आपको कोई सा भी copyright claim या फिर कोई copyright strike आएगा नहीं। तो गाइस यहाँ पे क्या होता है, कुछ लोग रोस्ट वीडियो शूट करते हैं या फिर कॉमेडी वीडियो शूट करते हैं, तो उनको बैकग्राउंड म्यूजिक या फिर फोटोज, तो इनको रिक्वायरमेंट होती है, तो इनको क्या करना चाहिए कि अपने चैनल पे कम से कम ट्वेंटी परसेंट ही कॉपीराइट चीज़ें अपने चैनल पे रखना चाहिए, एट्टी परसेंट उनका खुद का कंटेंट होना चाहिए। तो इस पर क्या करना चाहिए कि उनको एक डिस्क्रिप्शन में सिंपल सा लिखना चाहिए कि this videos and sounds are not my property और this video made for educational purpose. इस तरह का एक Disclaimer लिखना चाहिए जिसके थ्रू YouTube को समझ में आता है कि यह वीडियो सिर्फ सिर्फ इंटरटेनमेंट पर्पस या फिर educational purpose पे बनाया गया है। और आप सिंपल सा जिसका भी कंटेंट यूज़ किए हैं उस ऑनर का नाम लिख दीजिए, या फिर आप उस वीडियो का लिंक दे दीजिए, या फिर जैसे बैकग्राउंड म्यूजिक यूज़ करते हैं तो आपको जिसका म्यूजिक आप डाउनलोड किए हैं उसकी आप लिंक दे सकते हैं, लिख सकते हैं बैकग्राउंड म्यूजिक ऑनर करके आप उसके लिंक दे सकते हैं अपने डिस्क्रिप्शन में, उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो ऐसे आप कर सकते हैं। और गाइज मैंने ये सारा Disclaimer जो आपको लिखना है अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ये मैंने अपने डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है, तो आप उसे कॉपी पेस्ट करके रख लीजिए। और जब भी कोई ऐसी वीडियो अपलोड की जिसमें दूसरों को कॉन्टैक्ट थोड़ा बहुत होता है तो आप वहाँ पर इस चीज़ अपलोड करिए, तो आपके चैनल पर copyright strike और कोई copyright claim आएगा ही नहीं, बहुत ही कम आएगा, आने की चांस बहुत ही कम रहेंगे। तो आप इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। और गाइज अगर आप इन चीज़ों पर थोड़ा सा डाउट है कुछ भी तो आप हमें ज़रूर बताएं। और गाइज एक डाउट क्लियर कर दूँ, अगर आपके चैनल पर कोई copyright strike और फिर कोई copyright claim आ जाता है तो आपके चैनल के मोनेटाइजेशन में कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। अगर आपके चैनल पे तीन copyright strike आती है तब आपका चैनल सीधा सस्पेंड हो जाता है, और दो आती है तो नब्बे दिन के बाद रिमूव हो जाती है, तो आपके मोनेटाइजेशन से कोई लेना देना नहीं होता। आपके चैनल पे जब copyright strike रिमूव हो जाएगी तब जाके आप चैनल का मोनेटाइज हो जाएगा, इससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो गाइज I hope आप लोगों को वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला। वीडियो को लाइक करके चैनल subscribe कर लो, क्योंकि आगे भी हम ऐसी वीडियो अपने चैनल पर देते रहेंगे। तो गाइज फिर मिलते हैं नेक्स्ट में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।